श्रीराम जनमभुमी आयोध्या में 22 जनवरी को हुने वाली प्राण प्रतिष्टा कारेक्रम को देखते हुए सिद्ध शक्ति पीठ श्री देवी तला मंदर में 22 जनवरी को हुने वाले एक लाख एक हजार दीपमाला कारेक्रम में सखी परिवार अपना योगदान देगा उक्त बात की जानकरी देती हुए सखी परिवार से समीर शर्मा ललिता सखी गौरफ तायल हर्शवर्धन कोहली ने बताया कि सिद्ध शक्ति पीठ श्री देवी तला मंदर में 22 जनवरी को हुने वाले दीपमाला कारेक्रम में सखी परिवार रसिक जनों को साथ लेकर दीपमा के आयोचन को श्री देवी तला मंदर के नाम से कुछ दिन पहले सोशल मीडिया के माध्यम से जो पैसे एकत्रित करने को लेकर प्रचार किया चारा था उन लोगों के साथ सखी परिवार का कुछ लेना देना नहीं है कुछ फरजी लोगों ने उनकी संस्था के नाम से पैसे इकत्रित करने का सोशल मीडिया के माध्यम से प्रचार किया था और वेकुछ लोगों के भैकावे में आ गए थी लेकिन उन्हें इस बात का एहसास अब हुआ कि श्री देवी तलाब मंदिर की सेवा से बढ़कर कोई सेवा नहीं है जै श्री राम श्री देवी तलाब मंदिर में 22 जन्परी को जो इतना बड़ा दीपदान हो रहा है वो देवी तलाब प्रबंदर कमेटी द्वारा ही सारा कारेकरन किया जा रहा है सखी परिवार उसी तरह उसमें अपना सेवा देगा अगर किसी ने श्रीदेवी तलाग मंदिर की तरफ से कोई भी सेवा इकठी करी है दीपदान का नाम लेकर तो वो अपनी सेवा मंदिर जाके वापिस करे या जिस से ली है उनको वापिस करे या मंदिर में आके रिसीद कटवा दे महामाई उनको माफ करेगी तो आएए सब मिलकर हम 22 जनवरी का दिन धूमधाम से में आएए